A very good morning students आज हम सीखने वाले हैं दूसरी इकाई में से कविता पांचवी बसंत गीत। इस कविता के कवि है श्री चंद्र प्रकाश जी। विद्यार्थियों, वसंत ऋतु हम सभी को आनंद देने वाला होता है। भारत में वसंत ऋतु मार्च, अप्रैल और मई के महीने में आता है। यह सर्दियों के तीन महीनों के लंबे समय बाद आता है, जिसमें लोगों को सर्दी और ठंड से राहत मिलती है। वसंत ऋतु में तापमान में नमी आ जाती है और सभी जगह हरे भरे पेड़ों और फूलों के कारण चारों तरफ़ हरियाली और रंगीन दिखाई देता है। वसंत ऋतु के आगमन पर सब लोग वसंत पंचमी का त्योहार मनाते हैं, खुशियाँ मनाते हैं। वसंत के आने पर सर्दियों का अंत होता है और सब जगह खुशहाली छा जाती है। इस कविता के कवि श्री चंद्रप्रकाश जी का जन्म 3 अक्टूबर उन्नीस में बुलंदशहर में हुआ। चंद्रप्रकाश जी की ख्याल ऊपर और ऊपर, टेलीफिल्म, गीत, बाल गीत आदि रचनाएँ प्रसिद्ध हैं। चंद्रप्रकाश जी की चंद्रप्रकाश जी एक कवि, लेखक, निर्देशक, अभिनेता और बहुप्रतिभा के धनी हैं। इन्होंने विविध पत्र पत्रिकाओं में लेखन भी किया है। प्रस्तुत गीत में कवि ने वसंत ऋतु में होने वाले परिवर्तन, प्रभाव और प्राणियों में फैले उल्लास को दर्शाया है। सर्वप्रथम हम कविता का वाचन करेंगे। सजी आयो रे वन, सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। कली कली करत कलोल कुसुम, मंद मंद मुस्कायो। गुनगुन गुनगुन गूंजे मधुप गन मधु मुकरंद चुरायो। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। बन बन बाग बाग बगियान में सुहनी सुगंध उड़ायो। ठुमकी ठुमकी मयूरा नाचत गीत कोयलिया गायो। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। पीली पीली सरसों फूली अरु बौर अमवा पे छायो। हरी हरी मटर बिछौने ऊपर अमित रंग बरसायो। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गायो रे ऋतु बसंती सजी आयो।
अब हम कविता का रस ग्रहण करेंगे। कविता के कवि श्री चंद्रप्रकाश जी कह रहे हैं कि बसंत ऋतु में जिधर भी दृष्टि जाती है, चारों ओर सौंदर्य, सुगंध और उल्लास का वातावरण रहता है। सजी आयो रे, सजी मतलब सच कर आना। कवि कह रहे हैं कि सचकर जो बसंत ऋतु आया है, उसके आनंद के कारण सभी झूम उठे हैं और सभी लोग एक दूसरे को बसंत के गीत गाने के लिए कह रहे हैं। कली कली करत कलोल कुसुम मन मंद मंद मुस्कायो। कली मतलब बिना खिला फूल, कलोल इसका अर्थ है क्रीड़ा, कुसुम मतलब फूल और मंद मंद मतलब धीरे। इसका अर्थ है कलियाँ क्रीड़ा कर रही है, फूलों की जो कलियाँ है वो अभी खिल रही है। फूल ऐसे लग रहे हैं मानो मंद मंद मुस्कुरा रहे हैं। गुनगुन गुनगुन गूंजे मधुपगन मधु मकरंद चुरायो। गुनगुन गुनगुन ये आवाज किसका है? भंवरों का है। भंवरे गुनगुन गुंजार कर रहे हैं और इधर से उधर उड़ उड़कर फूलों का रस पी रहे हैं। मधुप मतलब भंवरा, मकरंद मतलब फूलों का रस। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। बसंत ऋतु सज धज कर आ गई है और सभी वसंत के गीत गाओ। बन बन बाग बाग बगियन में सुहनी सुगंध उड़ायो, ठुमकी ठुमकी मयूरा नाचत गीत कोयलिया गाय गाओ। बगियन बगियन मतलब उपवन, सुहनी सुहा सुहावनी, ठुमकी मतलब खुशी से, मयूरा का अर्थ है मोर और कोयलिया का अर्थ है कोयल। कवि कह रहे हैं कि वनों में, बाग बगीचों में मनमोहक सुगंध उड़ रही है। मोर ठुमक ठुमक कर नाच रहे हैं और कोयल मधुर गीत गा रहे हैं। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आओ। बसंत ऋतु कैसे आया है? सज धज कर आ गया है और इसी खुशी में सभी वसंत के गीत गाओ। पीली पीली सरसों फूली अरु बौर अमवा पे छायो, हरी हरी मटर बिछौने ऊपर अमित रंग बरसाओ।
बौर मतलब आम के फूल, अमवा मतलब आम, छायो मतलब आ गए, अमित मतलब असीमित। कवि कह रहे हैं कि खेतों में हर तरफ सरसों के पीले पीले फूल दिखाई पड़ रहे हैं। आमों पर बौर आ गए हैं, फूल आ गए हैं और मटर की फलियां इतनी अधिक है कि ऐसा लगता है मानो किसी ने हरा भरा बिछौना बिछा दिया हो और उस पर बहुत से रंग बरसा दिए हो। इस प्रकार ये वसंत ऋतु आ गया है। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। वसंत ऋतु इस प्रकार सज धज कर आ गया है कि सभी वसंत के गीत गाओ। इस प्रकार प्रस्तुत कविता में कवि चंद्रप्रकाश जी ने बसंत ऋतु के आगमन पर प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों का वर्णन किया है।